एक 18 साल की लड़की की इज़त की धर्जिया उड़ाने का दुस्ता हस किया उस 18 साल की लड़की का दोश यह है कि उस लड़की की मा ने साल 2014-2019 में राहुल गांदी के खिलाफ अमेठी से चुनाओ लड़ा जिस अठारा साल की लड़की की इज़त पर कॉंग्रेस के प्रवक्ताओं ने आज हमला किया उस लड़की का दोश ये है कि उसकी मा स्मृती इरानी सोन्या गांधी और राहुल गांधी के खिलाफ प्रेस में कॉंफरेंसिस करती है उस लड़की का जो अठारा साल की है कॉलेज के प्रथम वर्ष में पढ़ती है उसका दोश ये है कि उस लड़की की मा ने साल 2014-2019 में राहुल गांधी के खिलाफ अमेठी से चुनाओ लड़ा आज अपनी एक प्रेस कॉंफरेंस में कॉंग्रेस के प्रवक्ता ने हसते हुए जिस लड़की पर आक्रमण किया वो राजनीती में नहीं है एक साधारन से कॉलेज स्टूडेंट के नाम पर अपना जीवन व्यतीत कर रही है लेकिन कॉंग्रेस के प्रवक्ता ने अपने हाथ में कागस दिखाते हुए यह आरोप मढ़ा कि वो लड़की एक अवेद बार चलाती है मैं पवन खेडा से कहना चाहती हूँ मेरी अठारा साल की बेटी कॉलेज में पढ़ती है मेरी अठारा साल की बेटी कोई बार नहीं चलाती है पवन खेडा ने ये कहा कि मेरी बेटी को शोकॉस नोटिस दिया गया और अपने हाथ में दो कागजात दिखाए मैं आज पूछना चाहती हूँ अन कागजों में मेरी बेटी का नाम कहा है जैराम रमेश ने कहा कि वो आठियाई के आधार पर मेरी बेटी पर जो अठारा साल की है राजनीती में नहीं है कॉलेज की स्टूडन्ट है आठियाई के आधार पर वो मेरी बेटी पर आरोप मड़ रहे है मैं जैराम रमेश से पूछना चाहती हूँ कि क्या RTI की उस application में मेरी बेटी का नाम है क्या उसके जवाब में मेरी बेटी का नाम है कॉंग्रेस के प्रवक्ताओं ने कटाक्ष करते हुए हसते हुए ये कहा कि मैं सोनिय और राहुल के खिलाफ प्रेस कांफेंस करती हूँ हां करती हूँ करती रहुँगी हसते हुए कहा कि मुझ से जवाब मांगा जाए अब जवाब मैं मांगूँगी कोट में in the court of law and in the court of people और जिस गांधी खांदान के आदेश पर ये प्रेस कांफेंस की गई उनकी सरगना से कहना चाहती हूँ साल दोहजार चौबीस के लोक सभाचुनाओं में दुबारा भेजे राहुल गांधी को अमेठी हम फिर हमेठी में राहुल गांधी को धूल चटाएंगे ये भारतिय जनता पाटी के कार्य करता होने के नाते मेरा वादा है अधीन पूल चाहँने के लिद धिर बीज़ गांधी जनता हैं? 14 in 2019 that 18 year old girl her fault is that her mother as has been said by the congress spokesperson does press conferences against sonia gandhi and rahul gandhi that 18 year old girl her character today was publicly mutilated by the congress spokespeople and they claim that the mutilation stemmed from a show cause notice i want to ask that congressperson where is my daughter's name in the papers that he flashed jerome ramesh said that he's taking a position on the basis of an rti application my question is where does the rti application name my daughter the allegation that my daughter runs an illegal bar is malicious with the intent not only to assassinate her character but also to politically malign me it is done at the directions as was obviously stated by pawankeda of the congress leadership namely the gandhi family because i had the audacity to hold a press conference and question sonia gandhi and rahul gandhi for the 5 000 crore loot of the indian treasury so to the gentleman who sat there giggled as they assassinated my daughter's character i will see you in the court of law and in the court of people and to the gandhi family which directed that this press conference be held against my child i tell you this send rahul gandhi back to fight the lok sabhai election in 2024 from ameti and he will lose again that is my promise as a bjp worker and as a mother to that 18 year old child i will see them in the court of law